Given that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be.
जैसे हम लोग घर में नॉर्मली साड़ी पहनते हैं, इस साड़ी को इस तरीके से मैं कई बार पहन चुकी हूँ। ये साड़ी को मैंने करवा चौथ पे पहना था, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं इस साड़ी के साथ कुछ डिफरेंट लुक क्रिएट करती हूँ। Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ Pragati. आज मैं आपके साथ एक साड़ी का डिफरेंट लुक शेयर करने वाली हूँ। अगर आप अपनी साड़ी को एक ही स्टाइल से पहन पहन के बोर हो गए हैं तो बिल्कुल ये वीडियो आप ही के लिए है। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ mermaid look sari. इस साड़ी को आप बिल्कुल फ्री हैंड होके कैरी कर सकते हैं। अगर आपके छोटे बच्चे हैं तो बिल्कुल परफेक्ट है आपके लिए साड़ी। तो चलिए आइए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। साड़ी पहनना स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले आप अपनी हील्स को पहन लें, जैसा कि मैं अपनी पिछली वीडियो में भी आपको बता चुकी हूँ। हील्स अगर आप पहनेंगे तो आपकी साड़ी नीचे से छोटी नहीं लगेगी और या तो फिर आपका कभी भी पेटीकोट साड़ी से नहीं दिखेगा। और मैं सबसे पहले इसमें आपको बता रही हूँ, आपको एक नॉट बना लेना है, जिससे कि जो आपका साड़ी का जो अंदर वाला पार्ट है वो जो नीचे से दिखता रहता है वो नहीं दिखेगा। फ्रंट से साड़ी को टक करते हुए हम पीछे से टक करते हुए एक राउंड घुमा लेंगे। जैसे कि हम एक साड़ी का स्टार्टिंग का बेस रेडी कर लेते हैं, एक राउंड घुमाकर सेम वैसे ही करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट भी कीजिएगा। आप लोग लाइक नहीं करते, कमेंट नहीं करते हैं। अगर आप लाइक या कमेंट करेंगे तो थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है, अच्छा लगता है नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे आगे आने वाले नए वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। तो साड़ी का एक राउंड हमने कंप्लीट कर लिया है। अब हम प्लीट्स के लिए थोड़ा साड़ी को इसमें छोड़ देंगे। प्लीट्स के लिए यहाँ पर हमें बहुत सारा साड़ी का कपड़े को नहीं छोड़ना है, जितना कि मैं आपको मेज़र करके बता रही हूँ। एक हैंड के बराबर हमको यहाँ पर थोड़ी सी प्लीट्स बनानी होती हैं और इसकी प्लीट्स थोड़ी डिफरेंट तरह की होती हैं, तो उसके लिए बहुत ज़्यादा कपड़े की ज़रूरत यहाँ पर नहीं होती है। देखिए, जितना मैंने यहाँ पर प्लीट्स के लिए साड़ी को रखा है उतना ही आपको भी रखना है। उसके बाद साड़ी को हम थोड़ा सा पीछे टक कर लेंगे और पल्लू के लिए प्लीट्स बना लेंगे। पल्लू के लिए प्लीट्स आप अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं, जितनी आप छोटी बड़ी। यहाँ पर मेरा ये बॉर्डर है तो मैं उसके अकॉर्डिंग सिर्फ बॉर्डर को ले रही हूँ और छोटी छोटी प्लीट्स बना लूँगी। इस लुक को क्रिएट करने के लिए अगर आप बॉर्डर वाली साड़ी लेंगे तो वो देखने में बहुत ही ब्यूटीफुल लगती है। बॉर्डर वाली साड़ी में इसका लुक बहुत ही अच्छा आता है। अगर आपकी कोई हैवी साड़ी है या कोई बहुत ही मोटे कपड़े की साड़ी है, जैसे कि सिल्क की साड़ियाँ होती हैं बहुत हैवी होती हैं, उनमें आगे की जो प्लीट्स हैं वो बहुत ज़्यादा हैवी हो जाती हैं, तो उसके लिए आप इस साड़ी को ट्राई कर सकते हैं। आगे की प्लीट्स बिल्कुल फ्लैट आएंगी और अगर आपका बेली फैट है या आप थोड़े से हेल्दी हैं तो इस साड़ी को ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। ये लुक बहुत ही अच्छा लगता है। mermaid sari में आप बिल्कुल स्लिम दिखेंगे।
अगर इस लुक के साड़ी को अगर आप ट्राई करते हैं तो मेरे साथ इसकी पिक्चर ज़रूर शेयर कीजिएगा। मैं अपने आगे आने वाले नए वीडियो में आपकी पिक्चर ज़रूर शेयर करूँगी अपने चैनल पर। इस साड़ी के लिए आप अपने पल्लू को राइट शोल्डर पे नहीं लेंगे, लेफ़्ट शोल्डर पे लेंगे। देखिए मैंने यहाँ पर इसको लेफ़्ट शोल्डर पर लिया है और अभी मैं इसको सेफ्टी पिन से सिक्योर नहीं कर रही हूँ पल्लू को अपने, क्योंकि मैंने अभी यहाँ पर टॉप पहना हुआ है। इसके बाद मैं ब्लाउज़ चेंज करूँगी और आप भी इसे सेफ्टी पिन से सिक्योर नहीं करेंगे जब तक आपका पल्लू का फाइनल लुक रेडी नहीं हो जाता है। लास्ट में आप ऊपर शोल्डर पर अपने सेफ्टी पिन लगा सकते हैं, बट वो बिल्कुल लास्ट में लगाइएगा। तो चलिए आइए अब हम साड़ी की प्लीट्स को बना लेते हैं। इस साड़ी की प्लीट्स बिल्कुल डिफरेंट होती है, नॉर्मल साड़ी के जैसी नहीं होती है जैसे कि मैं ले रही हूँ। इसके लिए आप इस प्लीट्स को बहुत ज़्यादा चौड़ा नहीं लेंगे और ना ही बहुत ज़्यादा पतला, बिल्कुल ठीक ठीक लेंगे जैसा कि मैं ले रही हूँ। देखिए इसमें, और इसको 1 बाय 1 करके इसमें मैक्सिमम आपकी 3 से 4 प्लीट्स आएंगी। और ये देखिए बिल्कुल इतनी मोटी साड़ी होने के बाद भी ये बिल्कुल इसमें फ्लैट प्लीट्स आएंगी। प्लीट्स को अच्छे से सेट करने के बाद इसको हम बेली बटन के बीचों बीच अंदर टक कर लेंगे, जैसे कि मैं कर रही हूँ। देखिए यहाँ पर। उसके बाद आप इन प्लीट्स को एक सेफ्टी पिन की हेल्प से सिक्योर कर लेंगे, जिससे कि आपकी प्लीट्स नीचे नहीं निकलेंगी। मैं यहाँ पर इसे सेफ्टी पिन से सिक्योर नहीं कर रही हूँ क्योंकि मुझे उसके बाद ये साड़ी चेंज ही करनी है। जस्ट मैं आपको ये साड़ी लुक क्रिएट करके दिखा रही हूँ, इसलिए मैं अभी यहाँ पर सेफ्टी पिन नहीं लगा रही हूँ। अभी हम पल्लू को सेट कर लेते हैं। ये देखिए पल्लू को यहाँ पर आगे से लेकर पीछे एक राउंड घुमाते हुए हम बिल्कुल फ्रंट में ले आएंगे। तो देखिए मैंने आपको कहा था ना, आप फ्रंट में पल्लू को सेफ्टी पिन से सिक्योर नहीं कीजिएगा, क्योंकि पल्लू सेट करने के बाद ही आप सेफ्टी पिन लगाएंगे तो आपको बार बार सेफ्टी पिन नहीं निकालना पड़ेगा। तो बार बार लेंथ के अकॉर्डिंग मैं इसको ठीक कर रही हूँ। तो हम अपने पल्लू के बिल्कुल कॉर्नर वाले पार्ट को फ्रंट में ले आएंगे। तो देखिए ये लुक कितना अच्छा लगेगा देखने में। अभी इस पार्ट को भी मैं यहाँ पर सेफ्टी पिन से सिक्योर नहीं कर रही हूँ, आप यहाँ पर एक सेफ्टी पिन लगा सकते हैं कॉर्नर में। उसके बाद मैं आपको यहाँ पर ब्लाउज़ चेंज करके दिखाऊंगी, तो उसके बाद मैं इसे सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लूँगी। यहाँ पर मेरे पास मिरर नहीं है तो मुझे थोड़ा पीछे देखना पड़ रहा है साड़ी का लुक कैसा आ रहा है। अगर आप मिरर यूज़ करके पहनेंगे तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी इस साड़ी को पहनने में, एक ही बार में आपका पल्लू रेडी हो जाएगा। तो इसीलिए मैंने आपको बताया था इस लुक के लिए बॉर्डर वाली साड़ी परफेक्ट रहती है। तो देखिए ये बॉर्डर वाला पार्ट कमर के साइड में साड़ी के लुक को देखो कितना इन्हेंस कर रहा है। अभी मैंने साड़ी के पल्लू को सेफ्टी पिन से सिक्योर नहीं किया है। इसके बाद मैं आपको ब्लाउज़ के साथ इसको सेफ्टी पिन से अच्छे से सिक्योर करके दिखाती हूँ। तो देखिए ब्लाउज़ के साथ साड़ी का लुक, इस साड़ी को आप बिल्कुल फ्री हैंड होके कैरी कर सकते हैं। अगर आपके छोटे बच्चे हैं तो इस साड़ी में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। जैसा कि मैंने आपको पहली वीडियो में बताया है, अगर आपके पास वेस्ट चेन होगी, जो वेस्ट चेन आती है पतली सी सिल्वर या गोल्डन कलर की, अगर आप साड़ी पहनते हैं तो वो ज़रूर होनी चाहिए आपके पास। तो उसके साथ मैं आपको इसका फाइनल लुक दिखाऊंगी। वेस्ट चेन के साथ आपका जो कमर वाला पार्ट वो बिल्कुल खिलकर आता है। तो देखिए जैसे यहाँ पर बैक में ये थोड़ा इनकम्प्लीट लग रहा है।
तो यहाँ पर बैक की प्लीट्स को भी अच्छे से हम सेट कर लेंगे और बैक में भी सेफ्टी पिन लगा लेंगे। मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, अच्छे से पूरा सेट करने के बाद यहाँ पर मैं इसे सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लूँगी। तो जो हमारा पीछे वाला लुक है बिल्कुल फिनिशिंग अच्छे से आएगी। अगर आपको मेरा ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो यार एक लाइक तो बनता ही है। तो आप देखिए साड़ी का फाइनल लुक। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching my video. Bye bye.